लक्षमी बाउन को अक्षए कुमार की PR टीम इस बार अलग तरीके से प्रमोट कर रही है जहां अक्सर हमने देखा है कि जैसे ही कोई भी फिल्म का ट्रेलर आता है तो जो फिल्म के सोकॉल जिनके नाम है जिनके नाम से फिल्में चलती है जिनके stars newspaper के front page पर छपते हैं वो review करते हैं वही इस बार देखा गया कि उन लोगों ने तो review किया ही इसके अलावा अक्षे कुमार की team ने कुछ ऐसे लोगों को approach किया है review करने के लिए कि वो लोगों के sentiments को touch कर सके और जादा अंदर तक audience तक पहुँच पाई यही कारिन है कि लक्षमी बाम के लिए अक्षे कुमार की team ने लक्षमी जो transgender है जो की social worker भी है काफी बड़े काम उन्होंने किये हैं उनसे review करवाया है इनफेक्ट लक्षमी ने अक्षे कुमार की लक्षमी बाम फिल्म का review करते हुए इस फिल्म की काफी तारीफ भी की और उन्होंने ये भी खुशी जताई कि मेरा नाम भी इस फिल्म में है लक्षमी का वो review शेर करते हुए अक्षे कुमार ने लक्षमी को thanks कहा है अक्षे कुमार ने लक्षमी का वो वीडियो रीट्वीट करते हुए कहा है कि थैंक्स इतनी तारीफ के लिए एक लक्षमी की तरफ से दूसरी लक्षमी को बहुत सारा प्यार इसके बाद वो लिखते हैं कि नाम सच में बहुत खास है तो कुछ इस तरह से अक्षेकुमार ने लक्ष्मी की तारीफ की है, लक्ष्मी ने अक्षेकुमार के ट्रेलर की तारीफ की है यह अलग तरीके की PR अक्टिविटी इस बार इस फिल्म के साथ की गई है हाला कि इसी तरह की अक्टिविटी दिपिका पादुकोन की फिल्म छपाक के टाइम पर भी की गई थी चपाक ऐसे डाटाइक्ट विक्टिम लक्षमी पर बेज दी और चपाक का पूरा प्रमोशन दिपिका पादुकोन ने लक्षमी के साथ मिलकर ही किया था तो शायद अक्षा कुमार की टीम भी इस बार शायद कुछ इसी तरह से कर रही है उनकी फिल्म लक्षमी बॉम को प्रमोट करने के लिए जहां लक्षमी बॉम को पूरी इंडास्ट्री से आशिरवाद मिला है सबने पसंद किया है ट्रेलर के लिए ट्वीट किया है वहीं अक्षा कुमार ने भी सब को परसनली थैंक्स कहा है तो दूसरी तरफ लोगों में जो गुसा है सुशान सिंग राजपूत मामले को लेकर बॉलिवुड ने जिस तरह से इस मामले पर चुपी सा दी वो जो गुसा है वो निकल रहा है ट्वीटर पर सोशल मीडिया पर